आज सवेरी ने दिली में प्रधरमंद्री की निवासिस्थान पर शिमति गांधी की हत्या करने की कोशिश की गई मुझे नहीं समझ में रहा था कि उस वक्त मैं किस तरह वो न्यूस पर हूँगी आज सेक्डों समाचार चैनल हैं जो दिन भर न्यूस देते हैं हजारों न्यूस रिडर्स हैं कही तरह के बिलेटिन भी लेकिन एक दोर था जब सिर्फ दूर दर्शन था और थे कुछ जाने पैचाने नाम उनकी आवाज और उनका ढंग ढब बहुतों के लिए मिसाल बना इस वीडियो में मिलेगा आपको समाचार पढ़ने का अंदाज कि आजादी से पहले समाचार पढ़ने का अंदाज क्या था और धीरे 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 समाचार पढ़ने का अंदाज किस तरह से बदलता गया और आज इस मुकाम तक हम पहुँच गए हैं कि अब घीड भाड है श जे तुमसे प्यार था आज भी है और कल भी रहेगा इसके बाद बंबाई के गवर्नेर सर महराज सिंग ने भारत के प्रधान मंतरी पंडिजवालाल नहरू कसंदेश विशनाया कल से शुरू होने वाले संसत के अधिवेशन में 57 नए विदहक रखे जाने की आशा है बाद इंद्रा गांदी की हत्या वाले दिन यानी 31 अक्टूबर 1984 की है जब दूर दर्शन पर न्यूज एंकर सलमा सुल्तान ने दुनिया को इंद्रा गांदी की हत्या की खबर सुनाई थी सल्मा सुल्टान बताती हैं कि कैसे उस दिन उन्हें इंद्रा गांधी की हत्या की ख़वर पढ़नी पड़ी और उन हालातों में जब उनके आंसु नहीं रुक रहे थे वो काफी बेबस होगी थी आज सवेरी ने दिली में प्रधान मंत्री की निवास इस्थान पर शिमति गांधी की हत्या करने की कोशिश की गई मुझे नहीं समझ मारा था कि उस वक मैं किस तरह वो न्यूस पर हूँगी किस तरह की तैयारी करूँगी और सिर्फ इक आसुथे जबीटा था शॉप थे जिसको मैं तो नहीं नहीं जा सकती हुँगी में कुछिश कर राग सकते हैं जाँ दूद की नदियाबा है मेरो गाम कठा पाणे जाँ दूद की नदियाबा है जाँ कोई अलटो कोगाए मारे घर अंगना ना भूलो ना और इंसक प्रदर्शन के बीज 24 फरवरी को एक प्रदर्शन कारी ने हवा में पिस्टिल तानी थी जिसका दिल्ली पुलिस के हेड कॉंस्टेबल दीपक दहिया ने डट कर सामना किया जिसे आश तक ने बात की